सुप्रभात अध्यापिका जी, आज मैं आपको ओ स्वर की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अब चलो शुरू करते हैं। ओ ओमवती, ओ ओढ़नी को ओढ़ कर ओठली में, ओखली में मसाला कूट रही थी। उसका बेटा ओजस फूलों को देख रहा था। तभी बारिश के साथ ओ ओले पड़ने लगे। ओजस का भाई ओमी ओलों से बचने के लिए पुस्तक अपने सिर के ऊपर रखकर घर की ओर भागने लगा। कहानी खत्म, धन्यवाद।